हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम यूपी पॉलिटेक्निक फर्स्ट सेमेस्टर के Applied Physics के फर्स्ट चैप्टर के नेक्स्ट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। डियर स्टूडेंट्स, आपको पता है कि इस समय हम Applied Physics का फर्स्ट चैप्टर पढ़ रहे हैं जिसका नाम है मात्रक एवं विमाएं, जिसमें से हम आपको मात्रक को कंप्लीट तरीके से पढ़ा चुके हैं। आशा करते हैं कि आप लोगों ने उन सभी के सभी लेक्चर्स को ज़रूर से ज़रूर देख लिया होगा। अगर आप लोगों ने नहीं देखा होगा तो इसी लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, जाकर के प्रीवियस वीडियोस को देख करके अपनी नोट्स को कंप्लीट कर लीजिएगा। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा जो टॉपिक है ना वो बेहद इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस टॉपिक से आपके एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस हमेशा बने रहते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आज का ये लेक्चर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए खूब ध्यान से एक छोटी-छोटी चीज़ों को समझिएगा। और जब हम कहेंगे कि वीडियो को पास करिए और आप इसको नोट करिएगा, आप लोग उसको नोट कर लीजिएगा। डियर स्टूडेंट्स, आइए आज के इस लेक्चर को हम स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है डियर स्टूडेंट्स बीमाएं। देखो डियर स्टूडेंट्स, आपको बीमाएं अच्छे से तभी समझ में आएंगी जब आपको राशियों के बारे में पता हो, मूल राशियां क्या होती हैं, मूल मात्रक क्या होते हैं। अगर वो छोटी-छोटी चीज़ें आपके कंसेप्ट में हैं, उनको आप लोगों ने समझा है, then बीमाओं को आपको समझने में कोई समस्या नहीं होगी। और अगर आपने बीमा को समझ लिया तो आपके एग्जाम में इस चैप्टर से कई सारे क्वेश्चन पूछे जाने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा रहती हैं। मैं आपको बताता हूँ नॉर्मली पहले बीमा क्या होती है, फिर मैं डेफिनेशन भी यहाँ पर आपको दिखाऊंगा, उसको आपको लिखना है। डियर स्टूडेंट्स, बीमा होती क्या है? देखो, जब हम किसी भी राशि की बात करते हैं, वो मूल राशि हो या व्युत्पन्न राशि हो, तो उसका मात्रक जरूर से जरूर होता है। अब किसी भी मूल राशि को या किसी भी व्युत्पन्न राशि को हम मूल राशियों के पदों में व्यक्त कर सकते हैं, क्योंकि व्युत्पन्न राशियां मूल राशियों से ही प्राप्त की जाती हैं। तो जो हमारे मूल मात्रक होते हैं उनके लिए कुछ नोटेशन यूज होता है, और उनके मात्रकों को, जिन राशियों की हम विमाएं ज्ञात करते हैं, उनके मात्रकों को उनके मात्रकों को मूल मात्रकों के पदों की घातों के रूप में व्यक्त किया जाता है। तो वही जो उनकी घातें लगी हुई होती हैं उन्हीं को विमाएं कहते हैं। ऐसे थोड़ा कम समझ में आता है, कुछ एग्जाम्पल की हेल्प से मैं आपको समझाऊंगा, आप हंड्रेड परसेंट समझ जाएंगे। आइए देखिएगा डियर स्टूडेंट, देखिए यहाँ पर हमने परिभाषा लिख दी है, यही परिभाषा आपको एज सच अपनी कॉपी में नोट कर लेना। डियर स्टूडेंट, परिभाषा देखो क्या लिखी है, करें किसी भौतिक राशि की विमाएं उन घातों या घातांकों को कहते हैं। मीन्स जो विमाएं होती हैं वो घात होती हैं, वो पावर्स होती हैं। क्या सी पावर्स होती हैं? जिन्हें उस राशि को व्यक्त करने के लिए मूल राशि से द्रव्यमान, लंबाई और समय के मात्रकों पर चढ़ाना पड़ता है। मीन्स जो मूल मात्रक होते हैं उनके जो नोटेशंस यूज होते हैं, उनके यूज होने वाले नोटेशंस के ऊपर जो घातें लगती हैं, जो पावर्स लगती हैं, उन्हीं घातकों को ही बच्चों क्या कहा जाता है, विमाएं कहा जाता है। यहां पर ध्यान दीजिएगा, हमने नोट पॉइंट लिखा है, लंबाई, द्रव्यमान और समय के मात्रकों को क्रमशः, ये देखिए ध्यान से, इसको दिखाने का तरीका होता है डियर स्टूडेंट्स कि जो हमारा लंबाई है उसको हम लोग ऐसे कैपिटल एल से दिखाएंगे और साथ ही साथ इसको कैपिटल ब्रैकेट के अंदर बंद करके लिखा जाता है, इसका नोटेशन है। वैसे जो द्रव्यमान का मात्रक है उसको हम कैपिटल एम से दिखाएंगे और इसे कैपिटल ब्रैकेट के अंदर इसको हम लोग बंद करके रखते हैं। और साथ ही साथ जो समय अर्थात टाइम है उसको कैपिटल टी से दिखाएंगे और ऐसे कैपिटल ब्रैकेट के अंदर डियर स्टूडेंट्स बंद करके इसको रखा जाता है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल हमने लिखा है, चाल, आयतन, घनत्व और बल, इनकी बीमाएं मैं आपको निकाल के दिखाता हूं कि इनकी बीमाएं कैसे निकाली जाती हैं। आइए समझिएगा डियर स्टूडेंट्स, चाल क्या होता है। अगर हम बात करें चाल की बीमा निकालने के लिए तो चाल बराबर क्या होता है? चाल बराबर सबको पता है सर, दूरी बटे क्या होता है सर, समय होता है। ध्यान दीजिएगा, दूरी बटे समय होता है बच्चों। तो देखो ध्यान से, जो दूरी होगी अर्थात वही लंबाई है, तो दूरी को किससे दिखाएंगे, कैपिटल एल से। तो यहां लिख दिया इसे कैपिटल एल लिख दिया जाएगा बच्चों, और जो समय है हमारा उसको किससे दिखाएंगे, टी से। तो यहां हम लिख देंगे कैपिटल टी। बात समझ में आ रही है। अभी जो कैपिटल टी है, घाते ऊपर जाएंगे, आपने घातांक का नियम पढ़ा है कि अगर ए की पावर एम है, इसको नीचे लेके आओगे तो ए की पावर माइनस एम हो जाएगा, या वन अपान ए की पावर एम नीचे प्लस में है तो ऊपर जाएगा, तो ये किस में हो जाएगा बच्चों, माइनस में हो जाएगा। तो यहाँ पे जो टी है ये ऊपर चला जाएगा, तो आपको यहाँ से मिल जाएगा कैपिटल ब्रैकेट के अंदर एल टी की पावर माइनस वन। और देखो डियर स्टूडेंट, यही इसकी बीमाएं प्रदर्शित कर रहे हैं कैसे, जो मूल मात्रक के लिए नोटेशन यूज किए हो, नोटेशन कौन कौन सा यूज किए हो, एल और टी यूज किए हो। एल की घात कितनी लगी है बच्चों, जीरो, टी की पावर कितनी लगी है, माइनस वन। तो यही जीरो और माइनस वन जो आपको दिख रही है, यही जो है चाल की क्या है बच्चों, बीमाएं हैं। यही क्या है, कई लोग समझ लेते हैं कि ये पूरी बीमा है, नहीं सर, ये पूरी बीमा नहीं थी, ये तो पूरा एक नोटेशन है। ये जो आपके सामने मूल मात्रक को प्रदर्शित करने के लिए एक सिंबल यूज हुआ है, उसके ऊपर जो घातें लगी हुई हैं उन्हीं घातों को ही बच्चों क्या कहा जाता है, बीमा कहा जाता है। बट डेफिनेशन को ध्यान से सुनिए, कह रहा है किसी भौतिक राशि की बीमाएं, किसी भौतिक राशि की बीमाएं उन घातों या घातांकों को कहते हैं, जो घात लगी होती है उसको कहते हैं, जिन्हें उस राशि को व्यक्त करने के लिए मूल राशि से द्रव्यमान, लंबाई और समय के मात्रकों पर चढ़ाना पड़ता है। जो उसके मात्रक होते हैं, जैसे दूरी का मात्रक क्या होता है, मीटर, लंबाई का मात्रक क्या होता है, मीटर, तो इसको एल से दिखाया जाता है। तो एल और टी, समय को टी से दिखाते हैं, तो समय और टाइम जो उसके मात्रक हैं उनका जो नोटेशन, उसके ऊपर जो घातें लगेंगी वही उसकी क्या कहलाएंगी बच्चों, बीमाएं कहलाएंगी। बात समझ में आ रही है आप लोगों को? चलिए और बीमा निकाल के दिखाते हैं आपको हम।
जैसे मान लीजिए हम आयतन की बात करें, हमें यहाँ पर क्या करना है डियर स्टूडेंट्स, आयतन की बीमा निकालनी है। तो आयतन की बीमा कैसे निकलेगी ध्यान से समझिएगा। हमको यहाँ पे लिखना पड़ेगा आयतन। आयतन क्या होता है भाई, सबको पता है, लंबाई गुणे चौड़ाई, ठीक है बच्चों, और गुणे क्या, ऊंचाई। अब देखो अगर हम लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई लिखते हैं तो ये तीनों की तीनों चीजें क्या हैं, दूरी ही तो है, सब की सब दूरी है। तो इसके लिए क्या यूज होगा, कैपिटल एल। इसके लिए क्या यूज होगा, कैपिटल एल। इसके लिए क्या यूज होगा, कैपिटल एल। कुल मिलाकर के जब बनेगा तो L to the power three, बस यही इसकी क्या हो जाएगी, बीमा हो जाएगी। यही इसको लिखने का तरीका हो जाएगा। बीमा कितनी होगी, यही तीन होगी। समझ में आ रही है बच्चों बातें? आइए और भी यहाँ पर कई सारे एग्जाम्पल हम लिखे हैं, सबकी बीमाएं आपको निकाल के दिखाएंगे। डियर स्टूडेंट्स खूब ध्यान से लेक्चर को समझिएगा। मैं छोटे-छोटे कंसेप्ट को हंड्रेड परसेंट आपको समझाने का पूरा प्रयास करता हूं और आपको समझ में जरूर से जरूर आता होगा। डियर स्टूडेंट्स अगर आपको लेक्चर पसंद आता हो, आपको सारी की सारी चीज़ें समझ में आती हों, तो अपने फ्रेंड्स के साथ लेक्चर्स को ज़रूर से ज़रूर शेयर करिए, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके, ठीक है ना। आइए देखते हैं, इसको मिटा रहे हैं, आप लोग नोट कर लीजिएगा डियर स्टूडेंट्स। हम यहाँ पर और भी जो एग्जाम्पल लिखे हैं ना, उनकी भी बीमाएं आपको निकाल के दिखाते हैं। जैसे हमने घनत्व लिखा है तो घनत्व की बीमा हम लोग कैसे निकालेंगे, ठीक है, बल की बीमा हम लोग कैसे निकालेंगे। डियर स्टूडेंट्स आप लोगों के लिए एक छोटा सा सरप्राइज भी है, मैंने आप लोगों के लिए नोट्स जो है वो कलेक्ट कर ली है, अच्छी खासी नोट्स आपके लिए मैंने कलेक्ट की है। मैं आपको नोट्स भी प्रोवाइड कराऊंगा, लेकिन सबसे बेस्ट नोट्स वो होती है जो स्टूडेंट्स खुद से बनाता है। जो नोट्स मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा उस नोट से आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प तो मिलेगी, बट मैं आपको सजेस्ट करना चाहता हूं कि प्यारे बच्चों आप उस नोट से हंड्रेड परसेंट डिपेंड मत होइए। उस नोट्स की हेल्प से और जो मैं लेक्चर्स आपको प्रोवाइड कर रहा हूं उसकी हेल्प से एक नई नोट्स खुद के लिए आप लोग जरूर से जरूर बनाइएगा, आपके लिए बहुत बेहतर होगा। बाकी मैं नोट्स आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री दोनों की प्रोवाइड कराऊंगा, आप टेंशन मत लीजिए। डियर स्टूडेंट्स आइए हम बात करते हैं घनत्व की, कि घनत्व के लिए हम बीमा का कैलकुलेशन कैसे करेंगे, उस बीमा को हम लोग कैसे ज्ञात करेंगे, ठीक है, समझिएगा। डियर स्टूडेंट देखो घनत्व की बात हो रही है तो आपको पता है कि सर घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान और बटे में क्या होता है सर, आयतन होता है। घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे बच्चों क्या होता है, आयतन। अब आपको पता है कि जो हमारा द्रव्यमान है वो मास माने उसको एम से दिखाया जाएगा, ये देखो मैंने बताया है। और आयतन अभी आप लोगों ने निकाला है एल की पावर थ्री, कैपिटल ब्रैकेट आप यहां पर लगाए रहेंगे। अब ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, M L to the power minus three. ये डियर स्टूडेंट्स की बीमा लिखने का तरीका हो जाएगा। बीमा बात करेंगे तो आप क्या बताएंगे, यहां पर घात कितनी लगी, एक, वन और माइनस थ्री, वन और कितने डियर स्टूडेंट्स माइनस थ्री। यहां पे जैसे एम एल टी लिखा था, टी नहीं है तो टी की जगह पे आप जीरो भी लिख सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ एम की पावर वन है, एल की पावर माइनस थ्री है और टी की पावर जीरो है। क्लियर है बातें? चलिए ठीक है, अगला हम बात करते हैं डियर स्टूडेंट्स बल। बल लिखा हुआ है, इसकी भी मैं लिख करके आपको हम दिखाते हैं बल क्या होता है।
बल, बल बराबर द्रव्यमान, ठीक है, द्रव्यमान गुणे बच्चों क्या होता है, त्वरण होता है। सबको पता है बल बराबर द्रव्यमान गुणे त्वरण होता है। तो द्रव्यमान जो होगा इसके लिए यहाँ पर हम लोग कैपिटल एम का यूज कर लेंगे। त्वरण क्या होता है बच्चों, त्वरण जो होता है वो हमारा होता है मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, सबको पता है ना। यहाँ कैपिटल एम लिखेंगे, मीटर माने, मीटर माने क्या होगा, मीटर माने लंबाई होगी, लंबाई का मतलब क्या होगा डियर स्टूडेंट्स, एल होगा, और सेकेंड स्क्वायर माने टी होगा, टी की पावर टू हो जाएगा। अब देखो एम एल टी की पावर माइनस टू क्या हो जाएगा, M L T to the power minus two, ये इसको लिखने का तरीका हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स आशा करते हैं कि आप लोगों की ये जो बीमा का कंसेप्ट मैंने आपको बताया, इस बीमे के कंसेप्ट को आप 100% समझ गए होंगे। बाकी अभी बहुत सारी बीमाएं आपकी बुक में दी गई हैं, उनको आप लिखेंगे, उनको आप समझेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। अभी और ज़्यादा प्रैक्टिस करने की हमें आवश्यकता है, ठीक है। तो ये कुछ राशियां थी जिनका हमने आपको लिख करके दिखाया, बीमा कैसे लिखी जाती है, क्या नोटेशन यूज होते हैं, वो आपको 100% समझ में आ गई। ध्यान रखिएगा बच्चों, ये जो घातें लगी होती हैं इन घातों को ही बीमा कहा जाता है, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर एक नोट पॉइंट लिखा हुआ है आपके सामने, उसको एक बार ध्यान से देख लीजिए। नोट पॉइंट में डियर स्टूडेंट्स लिखा है कि भौतिक राशियों की बीमाएं प्राप्त करने के लिए मूल मान, मूल राशियों के निम्न संकेत प्रयुक्त होते हैं। तीन तो हमने यहाँ पर यूज किया, द्रव्यमान का, समय का और लंबाई का। इसके अतिरिक्त भी और नोटेशन यूज होते हैं, उनको यहाँ पर हमने लिख दिया, आपको नोट कर लेना है। द्रव्यमान के लिए कैपिटल ब्रैकेट के लिए, कैपिटल ब्रैकेट के अंदर एम यूज होगा, समय के लिए कैपिटल ब्रैकेट के अंदर टी यूज होगा, धारा के लिए कैपिटल ब्रैकेट के अंदर आई यूज होगा, उसके बाद लंबाई के लिए कैपिटल ब्रैकेट के अंदर एल यूज होगा, ताप के लिए कैपिटल ब्रैकेट के अंदर क्यू या के का कैपिटल ब्रैकेट के अंदर यूज किया जाता है। डियर स्टूडेंट्स बीमा क्या होती है आप समझ गए, उसको लिखने का तरीका क्या होता है ये समझ गए, उसमें कौन-कौन से नोटेशंस होते हैं ये आप लोग समझ गए। अभी आप इस क्लास को, इस वीडियो को पास करके इतना नोट करिए, देन मैं हम आपके साथ डिस्कस करते हैं नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। But before that pause the video and note down. Dear students आप लोगों ने समझ लिया कि बीमा क्या होती है। अब दो छोटे-छोटे कंसेप्ट और हैं, बीमीय सूत्र क्या होता है, साथ ही साथ बीमीय समीकरण क्या होता है, इसको समझिए। देन मैं आपको सिखाने वाला हूं कि किसी भी राशि की बीमा को लिखने का तरीका क्या होता है, किसी भी राशि की बीमा को हम लोग कैसे लिखते हैं, मींस उसके बीमीय सूत्र को हम लोग किस तरीके से प्राप्त कर सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स देखिए यहाँ पर हमने लिखा है बीमीय सूत्र और इसकी डेफिनेशन भी मैंने यहाँ पर लिख दी है, साथ ही साथ इसका फार्मूला भी मैंने सामने लिख दिया। देखो अभी जो आप लोग कर रहे थे ना वही बीमीय सूत्र था। देखो ध्यान से, जो घात लगी हुई होगी ना वो उसकी बीमा होगी, और जो एक फार्मूला टाइप का आप बना करके लिखते हो एम एल और टी की पावर में, डियर स्टूडेंट्स वही क्या होता है उसका बीमीय सूत्र हो जाता है। बात समझ में आ रही है? डेफिनेशन देख लीजिए आप लोग एक बार। यहां पर लिखा किसी भी भौतिक राशि का बीमीय सूत्र वह व्यंजक है किसी भी भौतिक राशि का जो विमीय सूत्र है वो वह व्यंजक है। कौन सा व्यंजक है? जो यह दर्शाता है कि, जो यह दर्शाता है कि किसी भौतिक राशि में किस मूल राशि की कितनी विमाएं हैं, कितनी विमाएं हैं। जैसे मान लीजिए कि हमारे पास कोई डियर स्टूडेंट भौतिक राशि यक्स है, उसमें m की घात a है, l की घात b है, t की घात c है, तो उसका विमीय सूत्र जो है उसको लिखने का तरीका क्या होगा, x is equal to ऐसे ना, m की पावर a, L की पावर b और t की पावर c, जैसे अभी आप लोग लिखते थे ना, इस तरीके से जब उसको हम लोग लिख देते हैं तो वही उसका क्या बन जाता है, विमीय सूत्र बन जाता है। जैसे अभी अभी हम बल की बीमा लिखी तो बल बराबर क्या होता है बच्चों, यहाँ पर बल बराबर होता है द्रव्यमान और गुणे में क्या होता है डियर स्टूडेंट्स, त्वरण होता है। अब जो हमारा द्रव्यमान है, जो हमारा द्रव्यमान उसको हम किससे दिखाएंगे, m से, कैपिटल एम लिख देते हैं। जो हमारा त्वरण है आपको पता है वो मीटर प्रति सेकेंड इसका मात्रक हो जाता है, तो यहां पर हम लोग m लिखते हैं, ठीक है, और यहाँ पे मीटर के लिए हम L लिखेंगे माने लंबाई के लिए, और समय के लिए हम t की पावर स्क्वायर होता है तो t की पावर टू लग जाएगा। फाइनली जब सॉल्व करेंगे तो एम एल टी की पावर कितना हो जाएगा, माइनस टू। यही जो आपके सामने लिखा हुआ है डियर स्टूडेंट्स, यही इसका क्या है, विमीय सूत्र है जो आपके सामने लिखा हुआ है M L T to the power minus two. ध्यान दीजिएगा, जो आपके सामने लिखा है कैपिटल ब्रैकेट के अंदर M L T to the power minus two, ये जो आपके सामने लिखा हुआ डियर स्टूडेंट्स, यही किसका, बल का क्या कहलाता है, विमीय सूत्र कहलाता है। समझ में आ रही है बातें ना। अभी हम इसके बारे में और डिटेल में डिस्कस करेंगे कि किसी भी भौतिक राशि का हम लोग विमीय सूत्र किस तरीके से ज्ञात करते हैं। अब एक थोड़ा सा टॉपिक और लोग समझ लीजिए आप लोग डियर स्टूडेंट्स, विमीय सूत्र क्या है आप समझ गए होंगे। अब एक टॉपिक और आता है, विमीय समीकरण क्या होता है। डियर स्टूडेंट, जिस भौतिक राशि की, जिस भौतिक राशि की हम लोग विमा को लिखते हैं, अगर उसकी विमीय सूत्र के सामने उस भौतिक राशि को भी हम उठा करके लिख देते हैं तो हमें एक इक्वेशन टाइप का एक समीकरण के रूप का मिल जाता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, विमीय समीकरण कहते हैं। जैसे अभी अभी आप लोगों ने क्या किया, बल की विमा निकाली, बल की विमा डियर स्टूडेंट्स अभी अभी आप लोगों ने निकाली M L T to the power minus two, अभी आप लोगों ने निकाली। किसकी बीमा निकाली, बल की। यहां पर एफ लिख दो, कैपिटल ब्रैकेट के अंदर बंद कर दो, यहां पर M L T to the power minus two लगा दो डियर स्टूडेंट्स। यही आपके सामने जो एक्सप्रेशन लिखा हुआ है इसी को विमीय समीकरण डायमेंशनल इक्वेशन के नाम से जाना जाता है। समझ में आई बातें? डेफिनेशन आपके सामने लिखी है, विमीय समीकरण क्या है, डायमेंशनल इक्वेशन क्या है। किसी भी भौतिक राशि को उसकी विमीय सूत्र के बराबर लिखने पर प्राप्त समीकरण को ध्यान दो डियर स्टूडेंट्स, किसी भौतिक राशि को उसकी विमीय सूत्र के बराबर लिखने पर प्राप्त समीकरण को उस राशि का विमीय समीकरण कहते हैं। जैसे हमने एग्जांपल यहां पे बता दिया कि आपको पता है सर कि बल की बीमा M L T to the power minus two होती है, तो इसलिए हम यहां उसका बल को लिख दिए और ऐसे लिख दिए, तो ये जो आपके सामने मिल गया ये क्या है, समीकरण है। अगर हम केवल इतना लिखे थे तो ये इसका क्या था, सूत्र था। सूत्र को इस भौतिक राशि के जब हमने बराबर कर दिया तो जो हमें प्राप्त हो गया डियर स्टूडेंट्स वो क्या है, विमीय समीकरण है। क्लियर हो गई बातें?
देखिएगा ध्यान से, अब हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि अगर हमें किसी भौतिक राशि का विमीय सूत्र लिखना हो या विमीय समीकरण लिखना हो डियर स्टूडेंट्स, तो हम लोग कैसे उसको लिखेंगे, उसको लिखने का प्रॉपर तरीका क्या होता है। यही मेन कंसेप्ट है जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है। कोई भी भौतिक राशि होगी आपसे पूछेगा भैया इस भौतिक राशि की बीमा बताइए, तो किसी भी भौतिक राशि की बीमा हम लोग कैसे ज्ञात करेंगे, आइए उस टॉपिक पे हम डिस्कस करते हैं। अभी तक तो जो कुछ भी हमने आपके साथ डिस्कस किया वो छोटी-छोटी चीजें थी, छोटी-छोटी डेफिनेशंस थी जो आपको समझ में आई होंगी। अब मैं आपको बताऊंगा बीमा लिखा कैसे जाता है, बीमा लिखने की विधि, या आप कह सकते हैं विमीय सूत्र। जो हमारा विमीय सूत्र है, ठीक है, उसको लिखा कैसे जाता है, विमीय सूत्र लिखने की विधि, लिखने की विधि। अगर हमारे पास कोई भी भौतिक राशि दी गई है तो उसका विमीय सूत्र हम कैसे लिखते हैं। डियर स्टूडेंट्स, अभी जैसे लिखते थे वैसे लिखते हैं। करने का तरीका क्या है, कुछ स्टेप्स यूज होते हैं। जैसे सबसे पहला, जिस भौतिक राशि की हम बात कर रहे हैं उस भौतिक राशि को उसकी मूल राशियों के पदों में व्यक्त करते हैं और फिर उस मूल राशि के मात्रकों को लिखते हैं। और मात्रकों के लिए जो हम लोग सिंबल यूज करते हैं, जैसे द्रव्यमान के लिए हम कैपिटल एम यूज करते हैं, लंबाई के लिए कैपिटल एल यूज करते हैं, समय के लिए कैपिटल टी यूज करते हैं। इसका यूज करते हुए उसको हम लोग लिख देते हैं और हमें क्या होता है, उसका विमीय सूत्र प्राप्त हो जाता है, आसानी से ज्ञात हो जाता है। तो कुछ विमीय सूत्र मैं आपको लिख के दिखाता हूं जिसकी हेल्प से आपको ज्यादा अच्छे से डियर स्टूडेंट समझ में आ जाएगा। चलिए समझते चलिएगा। जैसे छोटी-छोटी चीजें लेकर के चलते हैं। मान लीजिए आपसे पूछ लिया कोई कि भैया जो क्षेत्रफल होता है, ध्यान दीजिएगा डियर स्टूडेंट्स, आपसे कोई कहा कि भैया क्षेत्रफल का विमीय सूत्र बताइए। क्षेत्रफल मीन्स क्या होता है डियर स्टूडेंट्स, एरिया होता है। आपसे किसी ने कहा कि एरिया का विमीय सूत्र बताइए, फिर उसने आपसे मान लीजिए कह दिया कि भाई संवेग का विमीय सूत्र बताइए, मैं लिख के दिखाता हूं अभी आपको, संवेग का विमीय सूत्र बताइए। फिर किसी ने आपसे कह दिया कि भाई त्वरण का विमीय सूत्र लिख करके दिखाइए, ठीक है। फिर आपसे किसी ने कह दिया कि भाई दाब का विमीय सूत्र लिख करके दिखाइए। तो इन सब का विमीय सूत्र आप लोग कैसे लिखेंगे, क्या प्रॉपर तरीका होगा इसको लिखने का, आशा करते हैं वैसे आप लोग समझ तो चुके हुए हैं, लेकिन हम इन छोटे-छोटे एग्जाम्पल की हेल्प से इस कंसेप्ट को और अच्छे से क्लियर कर लेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा डियर स्टूडेंट्स। आइए समझिएगा। देखो आपको पता है डियर स्टूडेंट कि जो क्षेत्रफल होगा हमारा वो लंबाई गुणे क्या होता है, चौड़ाई। तो लंबाई गुणे चौड़ाई जो होता है तो दोनों क्या है, मतलब दूरी ही तो है, तो दोनों के लिए क्या यूज होगा, एल ही यूज होगा। एल और एल यहां यूज हो जाएगा तो ये हो जाएगा एल का स्क्वायर, है ना। या इसको और कैसे लिखा जाएगा, इसको लिखा जाएगा एम की पावर जीरो, एल की पावर टी और टी की पावर जीरो। ये देखो ध्यान से क्या होगा तरीका डियर स्टूडेंट्स, एम की पावर जीरो, एल की पावर टू और टी की पावर जीरो। यही फाइनल मेथड होगा इसको रिप्रेजेंट करने का, इसको लिखने का। इससे बेटर ये है, ये लिखा जाता है, इससे ये प्रदर्शित हो रहा है इसकी बीमाएं कितनी हैं, जीरो हैं, टू हैं और जीरो। ये जो घातें हैं वो बीमाओं को दिखा रही हैं और जो फार्मूला आपके सामने लिखा हुआ है ये डियर स्टूडेंट्स इसका क्या लिखा है, क्या लिखा है भाई, ये इसका लिखा हुआ है विमीय सूत्र। ठीक है, आइए हम लोग संवेग की बीमा लिखते हैं। संवेग क्या होता है डियर स्टूडेंट्स, आपको पता है संवेग P equal to dear students M V होता है। P equal to क्या होता है, एम वी होता है। तो यहां पर जब इसकी बीमा निकलोगे तो m माने क्या हो गया, द्रव्यमान, और द्रव्यमान के लिए हम लोग कैपिटल M यूज करेंगे। और ये जो है हमारा वेग जो है, वेग, वेग बराबर क्या होता है, विस्थापन बटे समय। तो विस्थापन के लिए L यूज होगा और समय के लिए क्या यूज होगा, T यूज होगा। फाइनली जब इसको आप सॉल्व करोगे तो यहाँ m होगा और यहाँ डियर स्टूडेंट्स एल टी की पावर माइनस वन होगा। फाइनली आपको M L T to the power minus one यहाँ पर आपको आंसर के फॉर्म में मिल जाएगा। किसकी बीमा होगी डियर स्टूडेंट्स, संवेग की बीमा आपको प्राप्त हो जाएगी। समझ आ रहा है कैसे लिखा जाता है बीमा। आगे देखिएगा, त्वरण की बीमा आपसे लिखने के लिए बोल रहा है। त्वरण बराबर क्या होता है, त्वरण बराबर होता है वेग परिवर्तन की दर। वेग माने क्या होगा डियर स्टूडेंट्स, वेग माने वेलोसिटी होती है। वेग परिवर्तन की दर, वेग मटे क्या होता है डियर स्टूडेंट्स, समय होता है। समझ आ रहा है ना। अब देखो हम लोग कैसे कैसे करेंगे। वेग जो होगा हमारा वो विस्थापन बटे समय होगा। तो वेग की बीमा हमें पहले से पता, विस्थापन माने क्या होगा, दूरी माने एल टी की पावर माइनस वन, ये पहले से ही होगा। ठीक है, ये इसकी बीमा डायरेक्ट हम लिख देते हैं। और यहाँ टी की पावर माइनस वन होगा तो फाइनली जब ये ऊपर जाएगा आपका मतलब वन होगा नीचे समय के लिए ऊपर जाएगा तो L T to the power minus two हो जाएगा, या इसको हम लोग M to the power zero L to power one और T to the power minus one sorry minus two, इस तरीके से हम लोग लिख पाएंगे। समझ आ रही है बातें। तो ये हमने क्षेत्रफल की बीमा लिखी, संवेग की बीमा लिखी और त्वरण की बीमा ली। ऐसे दाब की बीमा अगर हमें लिखना है तो कैसे लिखेंगे, पी बराबर डियर स्टूडेंट्स क्या होता है, एफ अपान ए होता है। तो अभी आपको F की बीमा डायरेक्ट पता होनी चाहिए, अभी अभी आप लोगों ने निकाला है M L T to the power minus two होती है। अपान ए की बीमा डियर स्टूडेंट्स यहां निकालोगे क्या होगा, ए की बीमा, ए माने ए माने क्या है, क्षेत्रफल है, और क्षेत्रफल जो है हमारा वो क्या होता है, एल का स्क्वायर। तो जब ऊपर जाएगा तो पी की बीमा हम लोग निकालेंगे तो एम एल की पावर डियर स्टूडेंट्स कितना हो जाएगा, देखो यहाँ पर यहाँ पर कितनी भी वन लगी है तो पावर जब जाएगी माइनस टू हो जाएगा तो माइनस वन, एम एल की पावर माइनस वन और टी की पावर माइनस टू, ये डियर स्टूडेंट्स आपको किसकी बीमा मिल जाएगी, पी की बीमा यहाँ से मिल जाएगी। बात समझ में आ रही है। तो अभी मैं आप लोगों को कुछ दे देता हूं जिसकी हेल्प से आप लोग कुछ बीमाओं को ज्ञात करिएगा। कुछ आपकी बुक में ही क्वेश्चन दिए गए हैं, उन्हीं को हम आपको दे देते हैं।
और आप लोग इसको ज्ञात करेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे कैपिटल ब्रैकेट लगाना डियर स्टूडेंट्स आप लोग मत बोलिए, क्योंकि बीमा जो होती है उसको कैपिटल ब्रैकेट में ही हमेशा लिखा जाएगा, वो उसके नोटेशन का तरीका होता है, ठीक है। तो आशा करते हैं डियर स्टूडेंट्स आपको समझ में आ गया होगा कि बीमा क्या होता है, बीमीय सूत्र क्या होता है और बीमीय समीकरण क्या होता है। साथ ही साथ आपको यह भी समझ में आ गया है डियर स्टूडेंट्स कि बीमीय सूत्र को हम लोग लिखते कैसे हैं। सो मैं आपको कुछ राशियां यहाँ पर दे रहा हूं जिनका बीमीय सूत्र आप लोग लिखेंगे और कमेंट सेक्शन में आकर के मुझे बताएंगे कि इसका बीमीय सूत्र आपको क्या प्राप्त हो रहा है, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। अगर आपको अच्छे से ये समझ में आ गया होगा देन आप लोग बहुत ही आसानी से कर पाएंगे, उसमें कहीं कोई डाउट आपको नहीं होगा। देखिए हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं आपको डियर स्टूडेंट्स कार्य की बीमा लिखनी है, साथ ही साथ आवेग की बीमा लिखनी है, ठीक है, आवेग की बीमा लिखनी है। उसके बाद आप लोग जो है डियर स्टूडेंट्स यहाँ पे लिख लीजिएगा गतिज ऊर्जा की बीमा लिख लीजिएगा, गतिज ऊर्जा। बस इतना ही करता हूं अभी, आप लोग इतनी बीमाओं को ज्ञात करिएगा। देखो डियर स्टूडेंट्स, जिन राशियों के बारे में आप नहीं जानते हैं उन राशियों की बीमा को लिखने में आपको प्रॉब्लम होगी, उसमें कोई दो राय नहीं है। रीजन क्या है उसके पीछे, जिस राशि के बारे में आप जानते ही नहीं हैं उसको उसके मूल मात्रकों के रूप में आप व्यक्त नहीं कर पाएंगे। इसलिए आप जब चैप्टर वाइज पढ़ते जाएंगे तो जिस, अब देखो अभी तक आप लोग क्या पढ़ते थे, जब कोई भी चैप्टर पढ़ते थे तो वहां पर कोई नई राशि आती थी तो हम लोग क्या करते थे, उसका मात्रक लिखते थे। अब हम एक नई चीज सीख लें जिसका नाम है विमीय सूत्र। तो अब हम लोग जब कभी भी कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, मीन्स कोई भी नई क्वांटिटी सीखेंगे, तो उस क्वांटिटी के बारे में जानेंगे, उसकी यूनिट माने उसके मात्रक के बारे में जानेंगे। मात्रक को जानने के साथ साथ डियर स्टूडेंट्स अब हम लोग उसका विमीय सूत्र भी उठा करके लिखेंगे। तो करते करते आपको धीरे धीरे सारे विमीय सूत्र याद हो जाएंगे। तो डियर स्टूडेंट्स आशा करते हैं कि आज के इस लेक्चर में जो कुछ भी हमने आपको सिखाया है वो आपको 100% समझ में आ गया होगा, आपके माइंड में कहीं पर भी कोई भी डाउट नहीं आ रहा होगा। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो आप अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में अपना सपोर्ट दिखाइए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर चैनल पे नए हो तो डियर स्टूडेंट्स सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लीजिएगा। तो ठीक है डियर स्टूडेंट्स, आज के इस क्लास में इतना ही। तब तक के लिए शानदार रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते जरूर रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। All the best.